नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है Dr. Tell Me Channel में, आज हम बात करेंगे Spinal Anastasia के Complication के बारे में, जिसको हम कहते है High Spinal Anastasia इसकी बारे में हम मरीजों को बहुत काम explain करते हैं, क्योंकि ये बहुत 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 rare माना जाता है और इसलिए हम इसकी जानकारी अकसर मरीजों को देना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि ये एक deadly complication है general complication हम सभी explain करते हैं, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि post spinal headache जो है anesthesia मैं आपको explain करना चाहता हूं, क्योंकि recently एक मरीज जो हम spinal anesthesia दिये थे, pregnancy के cigerian operation के लिए, तुरंत ही उसकी सास बंध हो गई, और सास बंध होने की वज़े से हमको उसको intubation करना पड़ा, और general anesthesia दिना पड़ा, और सब कुछ control करना पड़ा, जो spinal anesthesia में कुछ भी करने की जोड़त होती रही है, उसको हम general anesthesia नहीं देते हैं, लेकिन ये case में spinal anesthesia दिने के बाद, तुरंत उसकी सास रुख गई, इसलिए हमें उसको general anesthesia देके, control करना पड़ा, और मरीज की जान बज़ गई, क्योंकि हम बहुत ही विजिलन्ट रहते हैं, इस spinal anesthesia के procedure में, और हम अक्सर ये देखते ही रहते हैं, कि कई ऐसा ना हो, और इसलिए इसकी complication बढ़ने से रूप जाते हैं, लेकिन फिर भी कभी अगर आपने कहीं सुना होंगा, या कुछ साल पहले सुना होंगा, कि spinal anesthesia के बाद किसी की death हो गई है, तो हो सकता ही, ये एक कारण हो सकता है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, तो आईए देखते ही कि ये कैसे होता ह है, और क्यों होता है, जैसा कि आपने देखा कि spinal anesthesia में spinal cord के अंदर जो नर हो रहते हैं, वह आपे हम injection लगाते हैं, epidural anesthesia अलग रहता है, spinal anesthesia अलग रहता है, spinal anesthesia से तुरंट anesthesia मिलता है, और इसलिए pregnancy के लिए हम यहीं यूज़ करते हैं, सेक्षन के लिए इसमें तुरंट इफेक्ट मिल जाता है, लेकिन यह काफी नीचे injection हम लगाते हैं, यानि spinal column के एकदम नीचले हिस्से में हम लगाते हैं, क्योंकि वहां के नर्व हमको anesthesia देना रहता है, अगर उपर के नर्व को anesthesia मिल गया है, यानि कि chest के नर्व को anesthesia मिल गया, तो आपके सास लेने की खिशंता बंद हो जाएंगी, क्योंकि उसी नर्व से आपके chest muscle active रहते हैं, जो सास लेने में आपको मदद करते हैं, अगर वही नर्व आपके anesthesia के drug से involved होके, अगर anesthetize हो गए, तो chest muscle काम करना बंद करेंगे, और आपका सास लेना बंद हो होता है, generally हम जब भी anesthesia देते हैं, तो नीचे में number region में anesthesia देते हैं, और marriage बाद में late जाता है, late जाने के बाद, जैसे कि आपने ये curve देखा है, इस curve के through, अपना anesthesia का drug नीचे नीचे आ सकता है, जो thoracic vertebra तक जा सकता है, और इसको avoid करने के लिए हमेशा हम थोड़ा सा precaution ले लेते रहते हैं, लेकिन फिर भी कभी कभी ऐसा हो जाता है, कि लेटने के बाद, आपकी drugs जो है, वो ऐसे उपर उपर जाती है, जैसे फिगर में आप देखेंगे, कि लंबर वार्टी बरामे injection देती के बाद, उसका जो curve रहता है, थोड़ा सा नीचे जाता है, थो ड्रग अ जो है, pregnant lady का mismatch रहता है, यानि इनका pelvic portion जो है, pelvis थोड़ा सा उपर रहता है, और उसकी वज़े से और slope बन जाता है, जैसे फिगर में देखेंगे, कि spinal column का slope सर की तरफ है, मतलब कोई बीट्रग अगर नीचे में देंगे, तो वो सर की तरफ जा सकता है, तो उस वज़े से भी थोड़ा सा chances रहता है कि आपका drug ऊपर तक जाए, यानि chest के level तक जाए, या brain में जाए, अगर brain में गया तो patient बेहोशी हो जाएंगे, और chest तक गया तो सिर्फ उसको सास लेने में दिक्कत आजेंगे, इसको दो अलग-अलग term है, जैसे chest involved हुआ तो हम high spinal कहते हैं, और अगर brain involved हो गया, पूरा brain तक गया, intracranial गया, तो उसको total spinal कहते हैं, तो ऐसा हो सकता है, और इस प्लकार ये spinal का complication होता है, जनरली, इसमें उसको सास लेने में दिक्कत हो जाती है, और हमको फिर उसको intubation करना पड़ता है, यानि उसको general anesthesia देना पड़ता है, और सब कुछ control में करन पड़ता है, अगर ये सब हो गया, control तो कोई दिक्कत ने, patient को कोई neuro deficit नहीं होता, यानि उसका brain damage नहीं होता, कुछ नहीं होता, लेकिन ये timely manage करने, यानि आपका जो anesthetis है, उसको आना चाहिए, और इसमें baby का भी खत्रा रहता है, क्योंकि अगर mother का अगर सास लेना बंद हो ये तो ये एक बहुत बड़ा night में है रहे समझे है, यानि हमेशा ही ये सोचते है कि ये होना नहीं चाहिए, लेकिन कभी-कभी हो जाता है, तो बस ये video बनाने का मकसद मेरा इतना है, कि आपको हल किसी एक जानकार रहना चाहिए, क्योंकि इसमें doctor की कोई गलती होती ही नही ये अपने आप होने वाला चीज है, ये अपने आप होने वाला complication है, इसमें anesthesia के doctor की या surgeon की जो operation करने जारा उसकी कोई गलती होती ही नहीं है, ये एक लग में किसी एक मरीज को होने के chances होते हैं, और इसमें अगर कुछ अंजान में कुछ अगर miss happening होती है, तो doctor को dose देने मे कोई मतलब नहीं है, इसलिए आप ये समझो कि ये एक complication कभी भी किस के साथ भी हो सकता है, इसलिए आप doctor को कुछ बोलना नहीं चाहिए, बस एक बात दिमाग में रखिये कि ये एक deadly complication once seen a while होता है, दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है, तो आप like जरूर कि ये क्योंकि like करने से मेरे को लगता है कि काफी लोगों को ये वीडियो देखना को मिलेंगा, और अगर आप मेरे आने वाले वीडियो भी देखना चाहते हों, तो बटन को सब्सक्राइब बटन को जरू दबाएए, ठैंक यू वेरी मच्छ